हेलो फ्रेंट वेलकलम टो क्रेटिविटी फॉर यूओ इस वीडियो में हम कलरि कंट्रास्ट और एफेक्ट यह सारी चीज़े कवर करेंगे सो फ्रेंट आप वीडियो को प्लाश्ट तक जरूर देखें तो चलिए शुरू करते हैं यह देखें फ्रेंट हमने यहां से एक ले लेवेल्स में यहां से थोड़ा सा हम इसको यहां से इस तरह से इसका कलर थोड़ा टार करेंगे बहुत ज्यादा इसमें कलर नहीं बढ़ाएंगे ओके कर देते हैं कि यह देखें हम यहां से एक लेयर बना लेते हैं इस तरह से और यहां से हम जाएंगे लेवेल्स पर क्लिक करेंगे सॉरी कुछ और उपन हो गया यह लेवेल्स पर हम क्लिक करेंगे और इसको थोड़ा सा लाइट कर लेते हैं फिर हम इसको कर देते हैं और हम यहां पर कुछ भी नहीं करेंगे आप देखें फ्रेंड हम यहां से जाएंगे सेलेक्टिव कलर पर यहां से हम थोड़ा सा ब्लैक कलर बढ़ाएंगे और इसको ओके कर देते हैं यहां से जाएंगे कलर बैलेंस पर कलर बैलेंस पर जाने के बाद में हम यहां से थोड़ा सा अपना यह कलर इस तरह से माइनस करेंगे कर देते हैं अब हम इसे ओपिन करेंगे कंट्रास्ट इसको हम थोड़ा सा प्लस करेंगे कंट्रास्ट को हम 20% बढ़ा देंगे हमारा यहां तक हमारा वर्क कंप्लीट हो गया पर अब हम इसको यहां से सलेट करेंगे यहां तक इसको हम मर्ज करेंगे मर्ज करने के लिए कंट्रास्ट इप्रास्ट कर सकते हैं की बोड़ से अधर वाइस हम यहां से राइट क्लिक करेंगे और यह मर्ज यहां पर क्लिक करेंगे यह हमारी देखें मर्ज हो गई यह देखेंगे पर हमारी यह लेयर मर्ज हो गई है मैं आपको आफ्टर बिफोर दिखा देती हूं यह थी हमारी लेयर इस तरह से अब यह हमने प्रिंशिंग करी है इसमें अब हम देखेंगे इसमें एक एफेक्ट लगाएंगे उसके लिए हमें एक यहां से एक ब्लैंक पेज लेना होगा चलिए हम ब्लू कलर का ले लेते हैं और यहां से चाहेंगे हम कि यह अबर किल्क करेंगे कि यह देखेंद इस तरह से हम getir है центр हो गया है इसको हम सब्सक्तों चाहिए तो इसका इसका कशलर हम चेंज कर सकते हैं यहीं पर क्लिक करेंगे और हम यहां से किसी भी कलर का एफेक्ट लगा सकते हैं प्राल तो हमने ब्लू कलर का लगाया है और यहां से इसकी ऑफिसिटी थोड़ी सी कम कर देते हैं इसको और इसको हम लेयर को मर्च करेंगे अब यह हमारी फाइनली फोटो की एडिटिंग होगी अब यह देखे आफ्टर विफोर इस तरह से फ्रेंड हम अपनी फोटो का कलर चेंज कर सकते हैं किसी भी फिक का फ्रेंड आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक केजिए चेल को सब्सक्राइब केजिए ठैंक्स पावर जी